नमस्कार, मैं हूँ अभिषेक चतुर्वेदी। धर्म कर्म में आप सभी का स्वागत है। नजर डालते हैं पंचांग पर।
सोमवार 10 जून 2024, शुभ विक्रम संवत 2081, संवत्सर का नाम कालयुक्त, शाक्य संवत 1946, हिजरी संवत 1445, मुस्लिम मास जिलहिज 3, अयन उत्तरायण, ऋतु ग्रीष्म, मास ज्येष्ठ, पक्ष शुक्ल।
बताते हैं आपको आज कौन सी तिथि है और पंचांग के मुताबिक यह आपके लिए क्या फलदायी है।
शुभ तिथि चतुर्थी रिक्ता संज्ञक तिथि साय चार बजकर पंद्रह मिनट तक, तदंतर पंचमी पूर्णा संज्ञक तिथि है। चतुर्थी तिथि में शत्रु मर्दन, बंधन, अग्नि विषादिक कार्य और शस्त्र प्रहार आदि कार्य सिद्ध होते हैं, पर पंचमी तिथि में सभी स्थिर व चंचल कार्य तथा अन्य मांगलिक कार्य शुभ कहे गए हैं।
जानिए पंचांग के अनुसार आज कौन सा नक्षत्र है, नक्षत्रों का कैसा योग बन रहा है, ये क्या फलदायी हो सकते हैं।
नक्षत्र पुष्य क्षिप्र व ऊर्ध्वमुख संज्ञक नक्षत्र रात्रि नौ बजकर चालीस मिनट तक, तदुपरांत अश्लेषा तीक्ष्ण व अधोमुख संज्ञक नक्षत्र है। अश्लेषा गणनाथ मूल संज्ञक नक्षत्र भी है। पुष्य नक्षत्र में विवाह को छोड़कर सभी चर स्थिर कार्य, पुष्टता व उत्सव संबंधी कार्य करने योग्य हैं।
पंचांग में आज के योग पर नजर डालें तो आज कौन-कौन से योग बन रहे हैं, इनमें विशिष्ट योग कौन सा है ये भी आपको बताते हैं।
योग ध्रुव नामक नैसर्गिक शुभ योग साय चार बजकर सैंतालीस मिनट तक, तदंतर व्याघात नामक नैसर्गिक अशुभ योग है। व्याघात योग की प्रथम नौ घटी शुभ कार्यों में त्याज्य है। विशिष्ट योग सर्वार्थ सिद्धि व रवि योग नामक शुभ योग रात्रि नौ बजकर चालीस मिनट तक है। करण भद्रा संज्ञक विष्ट नामकरण साय चार बजकर पंद्रह मिनट तक, तदंतर बवालवादीकरण क्रमशः है।
नजर आज के व्रतोत्सव, त्योहार और विशेष आयोजनों पर भी डाल लेते हैं।
व्रतोत्सव आज विनायक चतुर्थी, उमा चतुर्थी, गुरु अर्जुन देव पुण्य दिवस तथा गंडमूल प्रारंभ रात्रि नौ बजकर चालीस मिनट से।
और अब जानिए ज्योतिषियों के मुताबिक पंचांग में चंद्रमा की स्थिति क्या रहने वाली है। राहुकाल और दिशाशूल के बारे में भी जानिए।
चंद्रमा चंद्रमा कर्क राशि में संपूर्ण दिवारात्रि है। दिशाशूल सोमवार को पूर्व दिशा की यात्रा में दिशाशूल रहता है। चंद्र स्थिति के अनुसार आज उत्तर दिशा की यात्रा लाभदायक व शुभप्रद है। राहुकाल मध्यमान से प्रातः साढ़े सात बजे से प्रातः नौ बजे तक राहुकाल वेला में शुभ कार्यारंभ यथासंभव वर्जित रखना हितकर है।
तो आइए बढ़ते हैं एक और महत्वपूर्ण विषय की ओर और जान लेते हैं शुभ मुहूर्त और श्रेष्ठ चौघड़िए के बारे में।
शुभ मुहूर्त उपयुक्त शुभाशुभ समय, तिथि, वार, नक्षत्र व योगानुसार आज पुष्य नक्षत्र में नामकरण, अन्नप्राशन, विपणी व्यापारंभ व शल्य चिकित्सा आदि के यथा आवश्यक शुभ मुहूर्त है।
श्रेष्ठ चौघड़िए। आज सूर्योदय से प्रातः सात बजकर अठारह मिनट तक, अमृत प्रातः नौ बजकर एक मिनट से पूर्वाह्न दस बजकर तैंतालीस मिनट तक शुभ तथा दोपहर बाद दो बजकर आठ मिनट से सूर्यास्त तक क्रमशः चर लाभ व अमृत के श्रेष्ठ चौगड़िए हैं। एवं दोपहर ग्यारह बजकर उनसठ मिनट से दोपहर बारह बजकर तिरपन मिनट तक अभिजीत नामक श्रेष्ठ मुहूर्त है, जो आवश्यक शुभ कार्यारंभ के लिए अत्युत्तम है।
और अब आपको बताते हैं जिन बच्चों का जन्म आज हुआ है, ज्योतिषानुसार उन बच्चों की राशि क्या होगी और उनका स्वभाव कैसा रह सकता है।
आज जन्म लेने वाले बच्चे। आज जन्म लेने वाले बच्चों के नाम हे, हो, डा, डी, डू आदि अक्षरों पर रखे जा सकते हैं। इनके जन्म राशि कर्क है। कर्क राशि के स्वामी चंद्रमा है। इनका जन्म रजतपात से है। सामान्यतः ये जातक बुद्धिमान, सुशील, होशियार, आस्थावान, दूसरों के काम आने वाले, चतुर, मेधावी तथा प्रशासनिक कार्यों में दक्ष होते हैं। इनका भाग्योदय तीस वर्ष की आयु के बाद प्राय होता है। कर्क राशि वाले जातकों को अपने परिश्रम का पूर्ण फल मिलेगा। दूर परे की यात्रा होगी जो लाभप्रद रहेगी। धार्मिक कार्यों में विशेष रुचि रहेगी।
तो पंचांग, ग्रह, नक्षत्र और चौघड़िए आदि के बारे में जाना आपने। उल्लेखनीय है कि ग्रह नक्षत्र भी उन्हीं का साथ देते हैं जो खुद की मेहनत पर भरोसा रखते हैं। आपका दिन शुभ हो। धन्यवाद।